नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं QUAD GROUP के बारे में, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा चर्चा में चल रहा है। ये QUAD GROUP Malabar exercise होने वाला इस QUAD GROUP का, इसमें जो पहले जो तीन देश थे, भारत, Japan और अमेरिका, ये तीन देश थे। लेकिन भारत के रिकमेंड के बाद भारत ने चाहा है क्या, जो Australia को भी QUAD GROUP का हिस्सा बनाया जाए। जैसे ही भारत ने Australia को QUAD GROUP का हिस्सा बनाने का बात रखा, वैसे ही चाइना से विदेश मंत्रालय की तरफ से जवाब आता है कि जो Australia ये हरकत ना करे, जो QUAD GROUP में वो ज्वाइन करे। मतलब क्या, सीधा सीधी चाइना को Australia को धमकी है जो वो QUAD GROUP में ज्वाइन ना करे। अब हम लोग समझेंगे दोस्तों ये QUAD GROUP है क्या और इस QUAD GROUP से चाइना का क्या रिलेशन है और चाइना क्यों Australia को धमकी दिया है जो वो QUAD GROUP में शामिल ना हो। QUAD GROUP Malabar exercise कुछ दिन बाद होने वाला है, इसमें अभी पोस्टपोन किया गया, Australia को अभी ऐड करना है। अभी जो है अमेरिका का जहाज आ चुका है। अमेरिका का जो जहाज है 300 मीटर लंबा एयरक्राफ्ट, वहां पर अभी 3000 फाइटर जेट खड़ा है। जान सकते हैं जो अमेरिका का जे सिक्सटीन, जे फिफ्टीन इस पर अभी खड़ा है। ये फाइटर जेट जो आप लोग देख रहे हैं वही। अब हम लोग समझेंगे जो चाइना को क्या प्रॉब्लम है। चाइना को इसलिए प्रॉब्लम है जो इंडियन ओशन जो है वहां पर दो देश का चलता है, एक चाइना और एक इंडिया। लेकिन इंडियन ओशन पर चाइना कब्जा करना चाहता है और चाइना ने इस बार बहुत ज़्यादा छोटे-छोटे जो एशियन कंट्री सब है उसको, जैसे कि इंडोनेशिया, इस सब पर काफ़ी ज़्यादा दबाव डाल रखा है। इस रीजन से अमेरिका ने malabar exercise का प्लान बनाया है। QUAD GROUP पहले ही बन चुका हुआ था, लेकिन भारत ने ये सोचा है जो अगर चीन को चारों बगल से अगर घेरना है तो टॉप जो कंट्री है उसको एक साथ आना चाहिए। टॉप कंट्री कौन है? Australia, India, Japan और यूएसए। ये चार कंट्री अगर indian navy ये मिल के, ये चारों कंट्री का नेवी अगर समुंदर में छलांग लगाता है तो दुनिया का कोई भी नेवी इससे टक्कर लेने का हिम्मत नहीं कर सकता। इसके पास इतना पावर है, इतना शक्ति है। तो चाइना को रोकने के लिए ही मेन QUAD GROUP का निर्माण किया गया है। तो दोस्तों आशा करता हूं आप लोगों को अच्छा वीडियो लगा होगा। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।